देख के बाद एक बार फिर आपनों का श्रावस्ती को कुछ पड़ी खबूर बाद श्रावस्ती शनिवार को करवा चौत निराजी व्रत रहकर आस्मान के चांद कर दीदार किया और पिर अपने पती रूपी सूर्य की सलामती के लिए नंबर कामनाई की सुहागिनों का बहुत प्रतिक्षित निर्जला करवा चौत का व्रत रखकर पती की सलामती एवं उनती की कामनाई की सूर्य अस्थ होने के पहले एकॉना में नरेश खुसला के आवास पर पंजाबी समुदाई की महिलाओं ने विधी विधान से पूजा की इस दोरान शारदा नयर ने उपस्थिती सभी महिलाओं को करवा चौत की कथा सुनाई पंजाबी समुदाई में ये पूजा-सूर्य अस्थ होने के प्रूड मनाया जाता है एकॉना में पंजाबी समुदाई की महिलाओं ने शाम को चांद निकलने से पहले पूजन अर्चन किया और चंद्रदर्शन के बाद सुहागिनों ने व्रत तोड़ा और पती वर अपने बड़ों का आशिरवाद प्राप्त किया करवा चौथ वरत मंतर से पती लंबी आयो को प्राप्त होते हैं आपको बता दे कि फूर्मिमा के चांद के बाद जो चौथ पढ़ती है उस दिन करवा चौथ मनाया जाता है इस वरत को सुहागे महिलाएं अपने पती की लंबी उम्र के लिए करती हैं वरत में महिलाएं पती के लिए लंबी उम्र की कामना करती है साथ की अखन सौभग देवती का आशियर बाद पाती है करवा चौथ के वरत और फोजन को पूरे विधी विधान से किया जाना चाहिए विधी से वरत करने से वरत का फल मिलता है मा पारवती की स्कुती के साथ कथा पड़ी जाती है करवा चौप का महत्व विदेशों में भी भार्थियों महिलाएं अपने पती की लंबी उन्म के लिए करवा चौप का व्रत करती है घर्म पुरानों में स्कुत्री को शक्ती का रूप माना जाता है आलांकि करवाचौत का वरत सिर्फ पतियों तक सिन्मित नहीं है यह वरत महिलाई पती पुत्र आदिं के लिए भी कर सकती है पर खास्तों पर यह वरत पती के लिए ही किया जाता है हमारी पॉरानिक कठाओं में सावित्री अपने पती को यम्राज से वापस ले आती है यानि स्क्री में इतनी शक्ती होती है कि वो यदी चाहित तो कुछ भी हासिल कर सकती है आज महिलाएं करवा चौप के व्रत के रूट में अपने पती की लंबी उम्र के लिए भूखी प्यासी रहकर तब करती है ग्रत में महिलाएं स्नान आधीतर सोलह श्रिंगार करती है इसके बाद बहसार दिन मिराहा रही उत्वास के बाद महिलाएं ने शाम में पार्वती माता की पूजा कर पती की लंबी आयो की काम ना की इस अफसर पर पूनम खोसला, सरिता खोसला, उशा बहर, कुमुद बहर, कविता नयर, सेजल नयर, रेखा खोसला, लता खोसला, आस्था खोसला, शिखा नयर वा मोहनी खोसला सहितनीक महिलाओं ने पूजा अच्जना किया रिपोर्ट राजेश कुमार कांडेया झाल झाल झाल